तो success with suman kvs में आपका स्वागत है। जैसे कि kvs PRT exam में इस तरह से RIMJHIM से बहुत सारे प्रश्न बन रहे हैं, उसमें नन्हा नन्हा फनहार प्रथम फर्स्ट चैप्टर है, पहला चैप्टर है, पहला पार्ट है। तो उसमें एक लड़का आप देख रहे हैं कि नक्काशी कर रहा है और वह लड़का एक चौकोर लाल पत्थर के पास बैठ गया। उसने जल्दी जल्दी कोई प्रार्थना बुदबुदाई और छेनी हथौड़ा उठाकर अपने काम में जुट गया। कुछ दिन पहले ही उसने इस पत्थर की घाटियों की कतारें और कड़ियाँ उकेरना शुरू किया था। अर्थात उन घाटियों में अपना नक्काशी कर रहा था और उसके माता-पिता गुजरात से आगरा आकर बस गए थे। इस तरह से बादशाह अकबर उस वक्त आगरे का किला बनवा रहे थे और केशव के पिता को यही काम मिल गया। केशव का जन्म भी <clears throat> आगरे में ही हुआ था। उसे गुजरात के पुश्तैनी गांव जाने का तो कभी मौका ही नहीं मिला। तो इस तरह से दोस्तों इसमें के मेन मेन जो चीज़ें हैं इससे प्रश्न बन रहे हैं, तो आप इन सभी को एक नज़र लगा लीजिए, एक नज़र इस पर डालिए, यहाँ से क्वेश्चन बन जाएगा। और आप यहाँ से राख की रस्सी, फसलों का त्यौहार, खिलौने वाला कविता भी देखना है, क्योंकि कभी कल कविता भी आने का चांसेस है, क्योंकि कहानियाँ सब आ रहे हैं, उसके साथ साथ कविता को भी देखना है। नन्हा फनकार कविता, जहाँ चाह वहाँ राह एक लेख है, इसकी सभी चीज़ें पढ़नी है। चिट्ठी का सफ़र, डाकिए की कहानी, कुंवर सिंह की जुबानी, वे दिन भी क्या दिन थे, ये विज्ञान का कथा है, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। एक माँ की बेबसी, इस कविता से भी आज क्वेश्चन बना है। एक दिन की बादशाह, एक दिन की बादशाहत, चावल की रोटियां, गुरु और चेला, स्वामी की दादी, बाघ आया उस रात। बाघ आया उस रात kvs का इम्पोर्टेंट चैप्टर है, इसको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है। बिशन की दिलेरी ध्यान से पढ़ना है। पानी रे पानी ध्यान से पढ़ना है। छोटी सी हमारी नदी, ये भी बहुत ध्यान से पढ़ना है। चुनौती हिमालय की यात्रा का एक वर्णन है, इसको भी बहुत ध्यान से पढ़ना है। इसमें एक चैप्टर में जवाहरलाल नेहरू के भी कुछ जिक्र हैं और नदियों के जिक्र हैं। इन सभी चैप्टर को मिस नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि अगर आप मिस करते हैं तो लीड करने में आपको दिक्कत हो जाएगी। तो आप इसको तुरंत से तुरंत पढ़िए और इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, आप वहाँ से फटाफट पढ़ लीजिए और तुरंत पढ़िए। टाइम कम है इसलिए मैं आपको समय कम दे रहा हूँ। जय हिंद, जय भारत।